StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
Hindutva, Hinduism और sanatan dharma, तीनों शब्द अक्सर राजनीतिक पृष्ठभूमि में गूंजते रहते हैं। राजनीति के गलियारों में ये शब्द आपको आज़ादी से पहले भी देखने को मिले थे, आज़ादी के समय भी देखने को मिले थे और आज़ादी के बाद आज के वर्तमान तारीख में भी आपको देखने को मिल रहा है। अगर अखबार की खबरों की कवरेज आप सही से करते हो, चाहे आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो चाहे ना कर रहे हो, तो आपने दक्षिण में स्टालिन साहब के जो पुत्र हैं उदयनिधि स्टालिन साहब, उनका एक कमेंट देखा होगा। एक्चुअली वो करना क्या चाह रहे थे, एक अपने वक्तव्य को देते हुए, एक स्टेटमेंट को देते हुए, जहां पे वो बेसिकली कास्ट सिस्टम, उसके जो डिस्क्रिमिनेटरी एस्पेक्ट है उसको सामने रखना चाह रहे थे, पर आउट ऑफ प्रोपोर्शन उन्होंने एक ऐसा स्टेटमेंट दिया जिसको देने के बाद बहुत सारे देश के कोनों से उनको एक क्रिटिसिज्म को फेस करना पड़ रहा है। खासकर जो सत्ता पक्ष है, गवर्नमेंट है, वो इसको एक एंटी Hinduism, एंटी sanatan dharma के स्टैंड के तौर पे रखना चाह रही है। प्राइम मिनिस्टर साहब की कैबिनेट बैठक में भी उन्होंने इस चीज़ को काफ़ी सीरियस होकर रखा कि आप लोग बिना किसी पुख्ता सबूत के या किसी फैक्ट के सिर्फ स्टेटमेंट को वहां पे बोल्ड स्टेटमेंट को ना दीजिए इस चीज़ के रिटेलिएशन में, बल्कि इसकी जगह पे आप फैक्चुअल आर्ग्यूमेंट्स को सामने रखें जब आप इस तरीके के स्टैंड को क्रिटिसाइज कर रहे हो तो। और अगर ताज़ा खबरों की अब यहाँ पे हम कवरेज की बात करें तो आफ्टर स्टालिन साहब, डीएमके के जो ए राजा साहब हैं, यूपीए टू की गवर्नमेंट के समय में अगर आपने अखबार के पन्नों को पलटा होगा तो उनका नाम भी आखिर कई बार सुना होगा। उन्होंने भी स्टालिन साहब से मिलता जुलता एक स्टेटमेंट दिया हुआ है और बेसिक आइडिया वहां पे भी सेम, यानी कि कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट वो बातें हैं। नमस्कार, मेरा नाम उत्कर्ष सिंह और एंथ्रोपोलॉजी के इस सेगमेंट में हम यहाँ पे आज इन सारी चीज़ों को होलिस्टिकली समझने वाले हैं। बेसिकली sanatan dharma है क्या, Hindutva क्या है और Hinduism क्या है, है ना, इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। और साथ ही साथ जो बेसिक पहलू है जिसके ऊपर क्रिटिसिज्म को यहाँ पे रखा जा रहा है, चाहे वो स्टालिन जी की तरफ से जो कमेंट आया हो या फिर ए राजा साहब की तरफ से जो कमेंट आया हो, खासकर अगर आप देखते हो अंबेडकर साहब के महार सत्याग्रह में भी उस समय भी उन्होंने कई चीज़ों को, कई कास्ट विरोधी और Hinduism को आ, के कई सारे ऐसे एलिमेंट जिसमें प्रॉब्लम्स हैं उसके विरुद्ध अपने स्वर को 27 में बुलंद किया था। 20 के नाइनटीन ट्वेंटीज़ में आप देखते हो पेरियार साहब ने भी इस तरीके के कई सारे स्टेटमेंट्स को सामने रखा हुआ था। तो हम जानने की कोशिश करेंगे राइट, लेफ्ट और सेंट्रल तीनों तरफ से, राइट विंग क्या इस पे वक्तव्य रखता है, उसके हिसाब से क्या है sanatan dharma, अंबेडकर जी के आ, हिसाब से भी जो उन्होंने कई बार, खासकर अगर आप देखते हो टुवर्ड्स द फेज जहाँ पे उनकी डेथ होती है लास्ट में, कैबिनेट से तो रिजाइन कर ही देते हैं वो नेहरू जी के साथ, जो उनको लगता है कि नेहरू जी उतने अफर्मेटिव नहीं है हिंदू कोड बिल्स को पास करने के लिए और बाकी और भी जितने वायदे वहाँ पे किए हुए हैं, इसलिए वो छोड़ते हैं और बुद्धिज्म में कन्वर्जन होता है और फाइनली 56 में I believe if I am not wrong वहाँ पे उनकी डेथ भी होती है। तो उनके आर्गुमेंट्स को भी देखेंगे, तो जितने भी आर्गुमेंट है तीनों चीज़ों को हम यहाँ पे एनालाइज कर लेंगे। एंथ्रोपोलॉजिकली कास्ट सिस्टम की किन किस एस्पेक्ट को यहाँ पे क्रिटिसाइज कर रहे हैं इस बोल्ड स्टेटमेंट के थ्रू, उसके ऊपर भी हम एक नजर डालेंगे। और इन जनरल धर्म शब्द का मतलब हम हिंदू फिलोसफी या फिर इंडियन फिलोसफी ज्यादा सुटेबल टर्म होगा, उसमें किस तरीके से देखते हैं, इन सारी चीजों को आज क्रिटिकली एनालाइज करेंगे, डिटेल में एनालाइज करेंगे। पर उससे पहले आपके लिए जानना जरूरी है कि ये सारी चीजें जहां पे आप डिटेल में पढ़ते हो, ऐसी बहुत सारी चीजों को बेहतर तरीके से आप समझते हो, वो चीज आपकी शुरू होने वाली है कब से? 20 सितंबर से। यानी कि हमारे एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शनल जो नंबर वन ऑप्शनल है, पिछले आठ साल से हर एक ऑप्शनल ने कोशिश की है इसके साथ 2015 के बाद टकराने की, पर 15 के पहले मैं नहीं कहूंगा कि ये वो कंडीशन थी, पर 15 के बाद हर साल हर ऑप्शन ने टकराने की कोशिश की, पर कोई ऑप्शन इसके सामने अभी तक टिक नहीं पाया। डाटास, फैक्ट्स, टॉपर्स की रैंक, हाईएस्ट स्कोर्स और कंसिस्टेंसी ये कहती है। एम्स से बच्चे, एएफएमसी से बच्चे, आईआईटी से बच्चे, आईएम से बच्चे, zoology, botany, chemistry, humanities, law, हर एक डिसिप्लिन से बच्चे अपने सब्जेक्ट को छोड़ करके अपने ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट को दरकनार करके यहाँ पे एंथ्रोपोलॉजी का दामन पकड़ रहे हैं और ना सिर्फ पकड़ रहे हैं, रैंक्स को हासिल कर रहे हैं। टॉप टेन में आप देखते हो तो आपको कोई भी या फिर इनफैक्ट कोई भी टॉपर को आप देखते हो एंथ्रोपोलॉजी बैकग्राउंड का नहीं, बेसिकली वो दूसरे सब्जेक्ट्स के हैं। तो ऐसी बात क्या है एंथ्रोपोलॉजी में, उसको हमने बहुत बार डिस्कस किया हुआ है, अभी उस पर नहीं जाएंगे, वीडियो स्ट्रेच आउट हो जाएगा। पर हाँ, बीस सितंबर से ही हमारे न्यू बैचेस स्टार्ट है और आपके लिए सुनहरा मौका है। क्यों? क्योंकि आप यूएस लाइव का जो ये कोड है, है ना, जिसको बेस्ट कोड भी आप कह सकते हो, हम वैसे इसको अस लाइव कहते हैं, यूएस लाइव नहीं कहते। इस कोड को इस्तेमाल करके जब आप एनरोलमेंट लेते हो तो फिफ्टीन ट्रिपल नाइन में आपको बेस्ट डिस्काउंट पे साल के तीन सौ पैंसठ दिन स्टडी आईक्यू के हर कोर्स पे, जो भी कोर्स में आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो वो अवेलेबल हो जाता है। फॉर एग्जांपल एंथ्रोपोलॉजी फिफ्टीन ट्रिपल नाइन में कोर्स है, रिकॉर्डेड वीडियोज है, टेस्ट सीरीज है, मॉडल आंसर्स है, क्रक्स है, लेक्चर नोट है, क्लास नोट है, हैंड रिटन नोट्स है, जो भी चीज़ आप सोच सकते हो सारी चीज़ें हैं। आंसर राइटिंग प्रोग्राम से लेकर के हैंड होल्डिंग पूरी यहाँ पे आपको मिलती है। सिलेक्शन के दरवाजे तक आपको छोड़ा जाता है और बस आपके एफर्ट्स कंटिन्यूअस होने चाहिए वहाँ पे। तो यूएस लाइव का कोड लगाते ही आपको दो चीज़ें मिल जाती हैं, साल के तीन सौ पैंसठ दिन स्टडी आईक्यू के हर एक कोर्स, P2I हो, कोई भी ऑप्शनल हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, कहीं भी एनरोलमेंट ले रहे हो तो बेस्ट प्राइस मिलेगा। कभी मे बी क्रिसमस हो तो आपको मे बी फर्दर डिस्काउंट मिल जाए। तो आंख बंद करके आपको यूएस लाइव लगाना है, best discount plus personalise option guidance guidance को पाने के लिए। बीस सितंबर से स्टार्ट हो रहा है, उससे पहले पहले आप एनरोलमेंट ले लीजिए। इस लेक्चर से रिगार्डिंग आपको पीडीएफ मटेरियल चाहिए या फिर कोई भी हमारे जो मटेरियल अपलोडेड है एंथ्रोपोलॉजी से रिलेटेड, अदर सब्जेक्ट, हिस्ट्री के कई सारे डिस्कशन है, आपको पीवाईक्यूज और क्वेश्चन जो हम पोल से रूप में वहाँ पे जनरेट करते हैं उसमें पार्टिसिपेट करना है फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। तो आप एंथ्रोपोलॉजी डिकोडेड बाय उत्कर्ष सिंह के हमारे टेलीग्राम हैंडल पे ज्वाइन इन कर सकते हो। अगर आपको दिक्कत होती है इसे ढूंढने में तो इंस्टाग्राम पे आप एक बार मैसेज डाल दीजिएगा उत्कर्ष सिंह अंडरस्कोर हेयर। कोई क्वेश्चन भी अगर आपको पूछना है इन जनरल तो आप उत्कर्ष सिंह अंडरस्कोर, इसको मत भूलिएगा, कई बच्चे भूल जाते हैं, अंडरस्कोर हेयर पे क्वेश्चन को पुट ऑन कर सकते हो। तो हम आ जाते हैं इस मुद्दे पे।
मिंट की एक कवरेज आपके सामने यहाँ पे बोर्ड पे लगी हुई है, जहां पे लिखा हुआ है कि आफ्टर उदयनिधि साहब आपको क्या देखने को मिला, उदयनिधि स्टालिन के बाद डीएमके के जो यहाँ पे ए राजा साहब की फोटो आपको देखने को मिली है, उन्होंने sanatan dharma को social disgrace like HIV and leprosy से कंपेयर किया हुआ है। ये सात तारीख का दो बज के पच्चीस मिनट का आपको देखने को मिल रहा है, पब्लिश हुआ है, है ना। आज की डेट में उन्होंने ये वक्तव्य दिया हुआ है। इससे पहले भी इसी तरीके की बीमारियों से sanatan dharma को इक्वेट किया था किसने, मुख्यमंत्री जो स्टालिन साहब हैं उनके पुत्र उदयनिधि स्टालिन साहब ने। तो इनका ये स्टेटमेंट किस संदर्भ में है, बेसिकली ये sanatan dharma को जब क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो हमें समझना चाहिए कि इन्होंने जो क्लैरिफिकेशन दिया है, I am not his spokesperson and हम उनके तरफ से नहीं बोल रहे हैं, पर जो उन्होंने क्लैरिफिकेशन दिया है उनका कहना है कि I am not against Hinduism as a religion और I am not against any religion, but instead I am trying to clarify कि ये जो मैल प्रैक्टिसेस हैं within the fold of Hinduism उससे हमें बचना है, है ना। तो क्वेश्चन आता है कि ये Hinduism कई बार पहले इन्होंने sanatan dharma यूज किया, अब ये कह रहे हैं कि मैं Hinduism के अगेंस्ट नहीं हूं, तो अंतर क्या है आखिर इस sanatan dharma और Hinduism में? इन जनरल टर्म्स अगर हम बात करते हैं तो sanatan dharma को एक इटर्नल फिनोमेना के तौर पे हम देखते हैं ना, जिसका ना कोई शुरुआत है ना कोई अंत है, हमेशा से जो रहा हो, है ना, जिसको किसी ने बनाया एक मॉरल फोर्स की तरह, एक मॉरल गाइडेंस के तौर पे ये अनंत काल से प्रेजेंट है। एक ऐसे धर्म को हम sanatan dharma कहते हैं। तो अब Hinduism क्या होता है? कई बार लोग क्लैरिफाई करते हैं कि यार तुम क्यों कह रहे हो कि तुम Hinduism, Hinduism नहीं, हमारा असली धर्म तो sanatan dharma है। पर कौन से ऐसे स्क्रिप्चर्स हैं जो sanatan dharma की बात करते हैं, कौन सी ऐसे तथ्य हमको देखने को मिलता है जो sanatan dharma के बारे में कमेंट्री करते हैं? तो इसके बारे में आपको भागवत पुराण में भी रेफरेंस देखने को मिल जाएगा सनातन वर्ड का, ठीक है। कई जगहों पे सनता वर्ड जो है वो लिखा हुआ है वेदास के लिटरेचर में, पर वो एग्जैक्ट sanatan dharma नहीं, कुछ लोग इक्वेट करते हैं, है ना। पर कल के डेट में देवदत्त पटनायक साहब ने भी इसको क्लैरिफाई किया कि वैदिक लिटरेचर में हमको sanatan dharma देखने को नहीं मिलता है। तो आपको वाल्मीकि रामायण में sanatan dharma का जिक्र देखने को मिल जाएगा, आपको मनुस्मृति के अंदर में ये चीज देखने को मिल जाएगी, आपको भगवत गीता के अंदर में ये चीज देखने को मिल जाएगी, लेटर पुराणास में, भागवत पुराण जैसे कुछ पुराण में भी ये चीज देखने को मिल जाएगी। पर जानने लायक आपको सारे लोग ये बताते हैं कि रेफरेंस क्या होता है। दिक्कत क्या है कि ये जो रेफरेंस है वहां पे सनातन वर्ड का जो यूज किया गया है वो एक लिटरल शब्द के तौर पे किया गया है, यूजुअली किसी इटर्नल चीज को या ट्रूथ को एस्टैब्लिश करने के लिए, है ना। तो अगर मुझे ये कहना है कि मैं आ, किसी ऐसी चीज को जानता हूं जो इटर्नली एग्जिस्ट करती है, तो मैं ये वहां पे इटर्नल की जगह पे सनातन वर्ड का यूज कर रहा हूं, ना कि मैं सनातन धर्म की वहां पे व्याख्या कर रहा हूं। तो अगर हम स्क्रिप्चर्स के तौर पे जाते हैं तो हमको ऐसी कोई भी अर्लीस्ट लिटरेचर देखने को नहीं मिलता है जिसपे इंडियन सोसाइटी, हमारा ट्रेडिशन, हमारा रिलीजन बेस्ड है, जो कि sanatan dharma के बारे में विविधता के साथ पूरी जानकारी दे रहा हो कि ये होता है sanatan dharma, इसको इसने स्टैब्लिश किया, यहाँ पे ये ये टेनेट्स हैं, इसके बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, ये मूल्य हैं और इसे हमें फॉलो करना है।
लाइक अदर रिलीजन जो आप देख रहे हो कभी भी आए हैं, क्रिश्चियनिटी की आप बात करते हो, बुद्धिज्म की बात करते हो, तो कुछ सेंट्रल आइडियाज टेनेट्स होते हैं जिसको आप फॉलो करते हो, ये वैल्यूज होता है। तो sanatan dharma का फोल्ड जो है वो बहुत ही अनडिफाइंड, इलेबरेट और एज अ धर्म वो कहीं पे इंट्रोड्यूस भी नहीं। Same goes with the world of Hinduism. अगर आप देखते हो कि जो Hinduism है, Hinduism का वर्ड तो बहुत ही बाद में आया है ना, पर हिंदू वर्ड जो है वो पहले किसकी तरफ से आपको आते हुए देखने को मिलता है, जो पर्शियंस थे। तो पर्शियंस के बीच में क्या दिक्कत होती थी, या आपको यहाँ पे हमने स्लाइड में भी मे बी शायद ऐड किया हुआ है, आ, नहीं यहाँ स्लाइड में नहीं आ रहा है। तो पर्शियंस के बीच में we had this trend, you will often find कि जो प्रोनाउंसिएशन है, है ना, वो लोग जो एस है उसको एच के थ्रू प्रोनाउंस करते थे, है ना। उच्चारण में वहां पे आपको ये विविधता देखने को मिलती है, ठीक है। तो जब वो इनहेबिटेंट्स की बात कर रहे थे, एक लैंड मास था, है ना, और जो लोअर सिंधु रीजन था, है ना, सिंधु का वर्ड आपको पता है एज अ रिवर भी यूज होता है इंडस के लिए, इसीलिए इंडस को सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस वाली सिविलाइजेशन को कहा जाता है। और एज अ वर्ड ये सी के लिए भी यूज होता है, ठीक है, दो मायने हैं। तो बेसिकली पर्शियंस इसको लोअर बेसिन्स ऑफ सिंधु में जो भी इनहेबिटेंट थी, जो पॉपुलेशन थी, उनको डेजिग्नेट करने के लिए यूज कर रहे थे, है ना। जैसे हम कहते हैं ब्रिटेन में रहने वाले लोग ब्रिटिश हैं, अमेरिका में रहने वाले अमेरिकन हम कहते हैं, ठीक है, जापान में रहने वाले लोगों को जापानीज आप कहते हो। उसी तरीके से इस पर्टिकुलर रीजन में ऑक्यूपेंसी रखने वाले लोगों के लिए पर्शियन ने एक टर्म को यूज किया था, और सिंस वहां पे वो सिंधुज नहीं बोल सकते थे, इसीलिए इसकी जगह पे एक टर्मिनोलॉजी उनके द्वारा आपको आते हुए देखने को मिलती है, वो था हिंदूज, है ना। तो एज अ धर्म वो उसको नहीं यूज कर रहे थे, as a regional phenomena, as an area वो बताना चाह रहे थे कि ये लोग जो इस रिवर के पास, है ना, इस क्षेत्र में रहते हैं, इस रीजन को ऑक्यूपाई करते हैं, उनको आप हिंदूज कह रहे हो, है ना। उनको कहना क्या था एक्चुअल, एक्चुअल में सिंधुज कहना था, सिंधु में रहने वाले, सिंधु घाटी के आसपास, सिंधु के रीजन में, सिंध रिवर के पास, पर वो वैसा बोलने में असमर्थता होने के कारण इसको हिंदूज प्रोनाउंस कर रहे होते थे। पहली चीज तो आपको ये देखने को मिल रही होती है। तो हिंदूज वर्ड जो है वो किसी धर्म के तौर पे नहीं आया, है ना, और ना ही सनातन को, सनातन को हमने कहा कि रेफरेंस है, पर वहां पे sanatan dharma की तरह उसका रेफरेंस नहीं है, वहां पे as a word Sanatan mentioned है, है ना। तो जो हम धर्म की बात करते हैं, एक्चुअली स्कॉलर्स जो है इस पे, चाहे वो सोशल साइंटिस्ट हो, सोशियोलॉजिस्ट हो, एंथ्रोपोलॉजिस्ट हो या फिर फिलोसफर्स हो, है ना, वो इस चीज़ पे बहुत ही ज़्यादा एम्फेसाइज करते हैं कि कॉमन पीपल के बीच में, लोगों के बीच में ये अवधारणा है, ये टेंडेंसी है, ये मानना कि आपको टेंडेंसी देखने को मिलती है कि वो सोचते हैं कि धर्म से इंसान आया होगा।
है ना। पर सोशल साइंटिस्ट, सोशियोलॉजिस्ट, फिलोसोफर्स वो किस चीज पे एम्फसाइज कर रहे हैं कि इंसान ने धर्म को बनाया हुआ है। तो सुप्रीमेसी कहां पे है, कौन पहले आया, जैसे हम बात करते हैं अंडा पहले आया या मुर्गा पहले आया, तो वो डिबेट आपको यहां पे कंटिन्यू होते हुए देखने को मिलेगी। लेमन ये समझता है कि धर्म is the superior most thing और धर्म से ही कोई एक डिवाइन चीज है, है ना, उससे इंसान की उत्पत्ति हुई। धर्म ने, धर्म में कोई देवी देवताओं का एग्जिस्टेंस है और वहां से उत्पत्ति हुई इंसान की। पर दूसरी तौर पे एक आर्गुमेंट दिया जाता है, है ना, कि नहीं, इंसानों ने धर्म को बनाया है अपनी सोसाइटी को रेगुलराइज करने के लिए, एक ऑर्डर को एस्टैब्लिश करने के लिए। तो हर चीज के बीच में, सेंटर में ये टर्म धर्म आपको आते हुए देखने को मिल रहा है। तो जब आप लिटरेचर में या इंडियन ट्रेडिशन में, इंडियन फिलोसफी में इस चीज को देखते हो तो धर्म होता क्या है, एक ऑर्डर है, है ना, एक एथिकल या मोरल पाथ है जिस पे आपको चलना होता है, है ना। बेसिकली ये क्या है, एक राइटियस कंडक्ट है जिसको आपको फॉलो करना होता है। तो कोई भी चीज, हर एक मजहब का, रिलीजन का अपना धर्म हो सकता है। तो ट्रेडिशनली हम समझते हैं रिलीजन इज इक्वल टू धर्म, but that is not the case, है ना। ये तो एक कॉमन मीनिंग हो गई। धर्म का असली मतलब क्या होता है, धर्म एक मोरल कंडक्ट के तौर पे आपको देखने को मिल रहा होता है। हम कहते हैं ना कि इसको हमें ये धर्म फॉलो करना है, एक राजा का धर्म होता है वो राजधर्म है, है ना। उसी तरीके से किसी भी समुदाय के, किसी भी समाज के जो अलग-अलग वर्ग हैं उनके अपने अपने इंडिविजुअल धर्म होते हैं। तो ये होता है आपका धर्म का कॉन्सेप्ट। अब हम राइट विंग के अप्रोच से अगर देखते हैं तो सावरकर साहब ने भी इसके ऊपर क्लैरिटी दी हुई है कि वो क्या समझते हैं। अकॉर्डिंग टू सावरकर साहब, है ना, इन्होंने एक तो सबसे पहली बात कि जब हम Hindutva का भी बात करें तो Hindutva को as a political ideology establish करने में हेडगेवार साहब, आरएसएस के जो संस्थापक संघ में लोग थे, है ना, उसके बाद सावरकर साहब और बाद में कई सारे स्टैंड्स पे दीनदयाल उपाध्याय साहब का भी आपको कंट्रीब्यूशन देखने को मिल रहा होता है। तो वो तो एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को हम साइड में रख देते हैं। इनका sanatan dharma के बारे में क्या मानना था, हिंदू के बारे में क्या मानना था, ये कह रहे थे वी डी सावरकर साहब कि जो sanatan dharma है या सनातनीस कौन है, वो लोग वो हैं जो कि श्रुति की, कलर दूसरा लेते हैं, श्रुति की, स्मृति की और पुराणों की, इन तीनों की अथॉरिटी को मान रहे होते हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं इन तीनों की। अब आपको पता है वैदिक ट्रेडिशन में या फिर हम स्क्रिप्चर्स की बात करते हैं तो श्रुति that is being heard, Smritis that has been remembered, है ना, और पुराणास, ये तीन अलग अलग पैराडाइम्स हैं, है ना, लिटरेरी।
फ्रंट पे अगर हम बात करते हैं तो उनका मानना है जो इन तीनों चीज में मान रहा है वो सनातनी वहां पे कहला रहा होता है। तो यहां पे कह रहे हैं कि Shruti Smriti both refer to the Vedic literature. Shruti is first hand knowledge that which which was heard like Vedas, Upanishad etcetera, while Smritis is that which is written down from memory, that is Upavedas and Tantras. तो इसमें आप बिलीव कर रहे हो तो ये होता है एक तरीके से सनातनी कहलाने का क्राइटेरिया। तो इनकी एक अलग डेफिनेशन थी। इन जनरल अगर आप बात करते हो तो sanatan dharma के ऊपर ना आपको कोई एक स्क्रिप्चर देखने को मिलता है, because if you talk about Vedas, Vedas के अंदर में जो वक्तव्य है, जो स्टेटमेंट है, वो आपस में कई बार एक दूसरे से विरोधाभास रखते हैं, कॉन्ट्राडिक्टरी होते हैं। इवन जो sanatan dharma को मानने वाले कई सारे लोग हैं, कई जानकार हैं, वो भी इस चीज को अक्सर सामने ले आते हैं कि ऋग्वेदा जो अलग अलग दस मंडलों में बटा हुआ, उसमें से पहला और दसवां मंडल जो है वो एक इंटरपोलेशन, वो बाद के समय में एडिशन उसका किया गया है। सिमिलरली कई लोग आप देखते हो कि वाल्मीकि रामायण के अंदर में भी जो उत्तरकांड है और बालकांड के कई सारे भागों को एज ए इंटरपोलेशन बता रहे होते हैं कि उसको बाद में वहां पे ऐड किया गया है, वो ओरिजिनल स्ट्रक्चर नहीं है। ऐसे में हमारे पास ये जानना और ये कहना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि वेदास के टाइम में आप देख रहे हो जिन गॉड्स की, जिन डिटीज की, जिन देवताओं की प्राइमेसी थी, जो श्रेष्ठ थे वहां पे, इंद्र की बात कर लो आप, वरुण की बात कर लो, अग्नि की बात कर लो, सावित्री की बात कर लो, है ना, ये सारे जो प्राइमरी गॉड्स थे वो वैदिक काल के बाद आते आते पुराणिक काल के समय में क्या हो जाते हैं, सेकेंडरी गॉड होते हैं। और वहां पे शिव जी का और आपको देखने को मिला और भी जितने गॉड है, वैष्णविक ट्रेंड जो है, ये सारी चीजें डोमिनेंस में ले रही है, जिनका जिक्र ना के बराबर वैदिक में हुआ करता था, वैदिक काल में हुआ करता था। वैदिक समाज को देखते हो, सभ्यता को देखते हो, उसका भी काफी ज्यादा डिस्टिंक्शन आपको देखने को मिलता है बाद के पीरियड से। और इन सब का डिस्टिंक्शन आपको सिंधु घाटी सभ्यता या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन, जिसका मैच्योर फेज हम कहते हैं लगभग 2600 बीसी से लेकर के 1900 बीसी के आसपास तक रहा होगा। अलग अलग डेट्स हैं, मोस्टली आर्कियोलॉजिस्ट इस डेट के ऊपर जीरो डाउन करते हैं, है ना। तो sanatan dharma जिस चीज फिनोमेना के ऊपर एम्फेसाइज कर रहा है, दैट इज इटर्नल कंटिन्यूटी, वो चीज आपको काफी ज्यादा बार इंडियन ट्रेडिशन में ब्रेक होते हुए देखने को मिली है। इंडस वैली सिविलाइजेशन, उसके बाद आपको एक ह्यूज अमाउंट ऑफ गैप, उसको हम फर्स्ट फेज ऑफ, अगर हम आर्कियोलॉजिकल हिस्ट्री के हिसाब से बात करें तो फर्स्ट फेज ऑफ अर्बनाइजेशन कहते हो। रैपिड एडवांसमेंट आपको देखने को मिली, टाउन प्लानिंग देखने को मिल रहे हैं, ट्रेड्स देखने को मिल रहे हैं, स्क्रिप्ट जो कि अभी अनडिसाइफर्ड है, कई सारे मैजिको रिलीजियस बिलीव्स के आपको ट्रेड्स देखने को मिल रहे होते हैं, है ना। इसके बाद आपको अर्बनाइजेशन के फेज का एक डिक्लाइन देखने को मिलता है, कॉजेस के ऊपर, डिक्लाइन के ऊपर बहुत सारी थ्योरीज हैं। और फर्दर आपको वैदिक सभ्यता अर्ली और लेटर वैदिक आते हुए देखने को मिलती है, वहां पे अलग स्ट्रक्चर्स हैं। बाद में आप महाजनपदास पीरियड से होते हुए जब पुराणिक समय है, गुप्त काल तक जाते हो, तो वहां पे सोसाइटी, एक सोसाइटी, रिलीजन, स्क्रिप्चर्स, बहुत सारी नई चीजें आ जाती हैं। तो एक ग्रेजुअल प्रोग्रेशन हुआ, यहाँ पे एक कन्फर्मिटी नहीं बनी है। अनलाइक अदर रिलीजन्स में आप देखते हो बुद्धिज्म के कुछ सेंट्रल टेक्स्ट हैं, आइडियाज हैं, इस्लाम के अंदर में कुरान की अथॉरिटी है, आपको क्रिश्चियनिटी के अंदर में बाइबल की अथॉरिटी देखने को मिलती है और वो बनी हुई है, है ना। Despite a lot of other literatures, hadiths in Islam and many other testaments जो आपको क्रिश्चियनिटी में देखने को मिलते हैं, वो कंटिन्यूअम जो है सेंट्रल आइडियाज जो प्रिंसिपल्स जो है वो बने हुए देखने को मिलते हैं। जबकि Hinduism के बीच में या फिर आप जिसको sanatan dharma अगर कहना चाहें हम, तो वहाँ पे ऐसे कोई सेंट्रल लिटरेचर आइडियाज की कंटिन्यूटी नहीं देखने को मिली। Even scriptures amongst themselves at times contradict. तो यहाँ पे कई बार जिस चीज़ के ऊपर अभी हमें बात करनी है आ, वो क्या है, उसको जानने से पहले एक बार देख लेते हैं कि जो हिंदू टर्म है इसका अगर हम जिक्र करें, हिंदू तो आपने देख लिया कि पर्शियंस ने किस तरीके से एक प्रोनाउंसिएशन एरर के तौर पे उस शब्द को जन्म दिया, पर मॉडर्न सेंस में टाइम्स में अगर हम कहते हैं कि Hinduism का जो टर्म है उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई, तो माना जाता है ये I think mint में एक सॉरी वायर का ये आर्टिकल आपके सामने है, जहाँ पे राजा राम मोहन रॉय साहब ने एक बहुत बड़े सोशल रिफॉर्मर थे और इनकी तरफ से ये चीज़ Hinduism का टर्म जो है मॉडर्न इंडिया में यूज होता हुआ आपको देखने को मिला। अब बात करते हैं जो आर्टिकल्स ये हम पढ़ रहे हैं, है ना, कि एच I V, leprosy, malaria, dengue से वहां पे रिलेट किया जा रहा है sanatan dharma को या हिंदू धर्म को, उसके पीछे पीछे इन्होंने एक रीजनिंग दी है, एक आर्गुमेंट दिया है, वो ये है कि हम बेसिकली जो कास्ट सिस्टम है, जो वर्ण व्यवस्था है Hinduism के अंदर में या sanatan dharma के अंदर में, इसके खिलाफ हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, है ना। तो कास्ट सिस्टम को अगर आप देखते हो तो इसके भी इवोल्यूशन अलग अलग समय पे हुआ है और कोई भी स्कॉलर एकमत नहीं है। ऐसी बहुत सारी डिसेबिलिटीज हैं जिसके ऊपर हम बात करेंगे कि कास्ट सिस्टम से डिसेबिलिटीज क्या क्या आती हैं, उसके कैरेक्टरिस्टिक क्या है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो कास्ट सिस्टम आपको ऋग्वैदिक समय में भी देखने को मिल रहा है, ऋग्वैदिक काल में भी, इवन ऋग्वेद के जो दसवां मंडल है जिसको हम इंटरपोलेटेड अभी बता रहे थे एज पर स्कॉलर्स, तो वहां पे भी आपको देखने को मिलता है कि नाइनटीएथ पार्ट में, है ना, वहां पे नाइनटीएथ नाइन्टी सेकेंड पार्ट में आपको एक वर्स देखने को मिल रहा है जहां पे पूरा का पहला रेफरेंस कास्ट सिस्टम या वर्ण व्यवस्था का आपको देखने को मिल रहा है, है ना। किसी डिवाइन पुरुष जो है उसके अलग अलग बॉडी पार्ट से वर्णास का ओरिजिन, डिफरेंट वर्णास का ओरिजिन हुआ है, जो कि वर्स ऐसे जाता है कि ब्राह्मणम अस्य मुखो आसीत बाहो राजन्य कृतः उरु तदस्य वैश्य पदभयाम शूद्रो अजायत। तो ये वर्स वहां पे दिया हुआ है। जब आप भगवत गीता में स्मृति ट्रेडिशन में हम आगे बढ़ते हैं, पुराणिक लिटरेचर में आगे बढ़ते हैं, तो वहां पे ये चीज रिप्लेस हो जाती है गुनास की थ्योरी के साथ, और सत्व गुण है, रजस गुण है, तमस गुण है, कौन सा गुण है, किसकी प्रीडोमिनेंस है, अलॉन्ग विद धर्म एंड कर्म, ये डिसाइड करता है कि आपका नेक्स्ट बर्थ, सक्सेसिव बर्थ में आप किस वर्ण को बिलोंग करोगे, है ना। तो वहां पे एक चीज आ जाती है जो है मोबिलिटी, एक मोबिलिटी का कंसेप्ट आ जाता है जो कि सिर्फ लिटरेचर में है, क्योंकि आप अगले जन्म में आपको नहीं पता कि आप क्या बन रहे हो क्या नहीं बन रहे हो, पिछले जन्म में आप क्या थे, पर फिर भी एक लिटरल लेवल पे यहाँ पे मोबिलिटी का जिक्र है कि आपने अच्छे काम किए, गुनास का प्रीडोमिनेंस हुआ सत्वगुण का, तो मे बी आप नेक्स्ट जन्म में हायर वर्णा में जन्म लोगे। तो अलग अलग डेफिनेशन डिस्टिंक्शन आई है, पर प्रॉब्लम क्या है जिसकी वजह से पेरियार साहब ने भी क्रिटिसिज्म किया है और महार सत्याग्रह के दौरान 1927 में बी आर अंबेडकर साहब ने तो मनुस्मृति को मानव धर्म शास्त्र जो है उसको जला दिया हुआ था प्रोटेस्ट के दौरान, और अब स्टालिन और राजा साहब भी इस तरीके की बात को कर रहे हैं। तो जो इशू है वो कास्ट सिस्टम के स्ट्रक्चर और फंक्शनिंग में है। एक तो कास्ट सिस्टम आपको देखने को मिल रहा है कि एक क्लोज सेटअप के तौर पे यहाँ पे है, यानी कि ये एक क्लोज सिस्टम है, है ना। यहाँ पे जो आपका स्टेटस है वो फिक्स्ड है। जब भी हम स्टेटस की बात करते हैं तो वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एस्क्राइब्ड और एक होता है अचीव्ड। एस्क्राइब्ड स्टेटस को आप इन्नेट भी कहते हो, ठीक है, यानी कि the status that you are having from your birth, a Brahmin is Brahmin by his birth, है ना, उसके पास जो भी प्रिविलेजेस है वो उसके बर्थ से ही है, ठीक है। जबकि अचीव्ड स्टेटस का क्या मतलब होता है कि irrespective of the fact in which family you are born, you can mobilise, ठीक है। For example you take the example of Sachin Tendulkar, you take the example of Shahrukh Khan, they were not belonging to a very rich family, but gradually they were able, with their hard work, determination, they were able to achieve huge heights in life and reach a status that is superior to most of the other Indians, है ना। तो ये आपको अचीव्ड स्टेटस के फॉर्म में देखने को मिलता है। पर कास्ट सिस्टम जो है ये क्लोज सिस्टम के तौर पे है, जहां पे ये मोबिलिटी नहीं है, है ना। और यहां पे हम कहते हैं कि ये अस्क्राइब्ड सिस्टम के तौर पे देखने को मिलता है, यानी कि आपका स्टेटस, आपकी सिग्निफिकेंस आपके बर्थ से ही स्टार्ट हो जाती है। अब यहां पे प्योरिटी और पॉल्यूशन का भी कंसेप्ट आपको बहुत देखने को मिलता है। स्ट्रक्चरलिस्ट जो है वो इस बात के ऊपर एम्फेसाइज करते हैं कि इसी तरीके के जो सेट्स हैं, बाइनरी अपोजिट्स हैं, है ना, प्योरिटी का अपोजिट पॉल्यूशन, उसके ऊपर कास्ट सिस्टम बेस करता है। फॉर एग्जाम्पल आप फूड या डाइटरी हैबिट की बात करो तो कुछ खानों को माना जाता है कि हाँ ये प्योर खाने है ना, जो कुक्ड फूड होता है, है ना, घी के अंदर जो बना खाना होता है वो पक्का फूड है, वो प्योरर फॉर्म ऑफ फूड आपको देखने को मिल रहा होता है। अगर आप वेजिटेरियन डाइट को कर रहे हो वो प्योर फूड है। नॉन वेजिटेरियन लिकर को लेना ये क्या है, पॉल्यूटेड खाना माना जाएगा, ठीक है। सिमिलरली ऑक्यूपेशन की बात करो तो learning Vedas and transferring knowledge that is the work of Brahmanas, वो क्या है, एक प्योर कॉन्सेप्ट, प्योरिटी के साथ जुड़ा हुआ है। टैनिंग लेदर, लेदर टैनिंग का जो रोल है, या फिर और भी कई सारे जो रोल आपको देखने को मिल रहा है, ये क्या है, पॉल्यूटेड। तो ये डाइकटमी बनी हुई है, चाहे ऑक्यूपेशन हो, लाइफस्टाइल हो, डाइटरी पैटर्न हो, हर जगह पे तो ये चीज आपको देखने को मिल रही होती है। अब कास्ट सिस्टम के बेसिस पे कई सारे प्रिविलेजेस होते हैं और कई सारे डिसएडवांटेजेस भी होते हैं।
है ना। एक इंसान का प्रिविलेज दूसरे समुदाय का, दूसरे ग्रुप का disadvantage. For example caste system जो था, ट्रेडिशनली आप देखते हो कि people were not even allowed to have the water from the tap in from which the higher varnas were having the water. यानी कि जिस नल से, जिस टैप से हायर वर्णास, जो उच्च वर्ण के लोग थे, वो पानी को ग्रहण करते थे, उससे नीचे जो आप कहते हो लोअर कास्ट के मेंबर हैं वो पानी को नहीं ग्रहण कर सकते, है ना। तो ये एक डिसेबिलिटी है। टेम्पल में जाना एक वर्ण के लिए अलाउ है, दूसरे के लिए नहीं अलाउ। तो ये एक डिसेबिलिटी है, जो जा सकता है उसके लिए प्रिविलेज है, जो नहीं जा सकता उसके लिए डिसेबिलिटी है। Apart from that you are seeing education के जो राइट्स हैं वो भी लोअर कास्ट के पास नहीं रहे लंबे समय तक, है ना। तो ये एक डिसेबिलिटी है। इवन इफ यू सी, हम सोलह संस्कार की बात करते हैं हिंदू सिस्टम के अंदर में, है ना, हमारे स्क्रिप्चर्स स्मृतिज हो, वहां पे आपको सोलह संस्कार के बारे में जिक्र किया गया है। Since the time you are born, है ना, अन्नप्राशन हो रहा है आपको, first time you are served food meal आपको पहली बार दिया जा रहा है, निष्क्रमण हो रहा है, है ना, सीमंतोन्नयन हो रहा है, चूड़ाकर्म हो रहा है, कर्ण भेद हो रहा है, है ना, केशांत हो रहा है, उपनयन हो रहा है, एंड टुवर्ड्स द लास्ट जब अंत्येष्टि या अंतिम संस्कार जिसको हम कहते हैं वो हो रहा है। तो लाइफ में आप अलग अलग स्टेजेस से वहां पे गुजर रहे हो और एक रिचुअल वहां पे जिसको हम राइट्स ऑफ पैसेज बोलते हैं, यानी कि एक स्टेज से दूसरे स्टेज पे जाने का जो आ, एक रिचुअल है वो कंडक्ट किया जा रहा है। तो इसमें भी फॉर एग्जाम्पल उपनयन की आप बात करते हो, उपनयन is a very rich important ritual, है ना, और यूजुअली ये अलाउड होता है किसको, द्विजास को। द्विजास में यानी जिसको आप ट्वाइस बॉन्ड कहते हो, एंड ट्वाइस बॉन्ड ब्राह्मण क्षत्रिय को और ट्रेडिशनली वैश्य को भी इंक्लूड किया जाता है। कई जगहों पे रूरल सेटअप में सिर्फ ब्राह्मण और क्षत्रिय को कहा जाता है। अब इस स्टेज के थ्रू आप something which is called as sacred thread, है ना, या फिर कई जगहों पे जनेऊ भी उसको कहा जाता है, है ना, वो आप धारण कर सकते हो, ग्रहण कर सकते हो। And this is seen as the second birth. The first birth जो आपका बायोलॉजिकल बर्थ था और ये स्पिरिचुअल बर्थ था। अब ये सारी चीजें, इस तरीके के कई सारे रिचुअल जो होते हैं वो भी लोअर वर्णास को, लोअर कास्ट्स को अलाउड नहीं होते हैं, है ना। तो इस तरीके के कई सारे इश्यूज होते हैं कास्ट सिस्टम के अंदर, कई सारी डिसेबिलिटीज हैं जो ट्रेडिशनली एक्यूमुलेट होती आई हैं, जिसको एक तरीके से रिड्यूस करने के लिए, एड्रेस करने के लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने अलग अलग प्रोविजंस रखे, है ना, रिप्रेजेंटेशन रखा। 330, 332 आर्टिकल आप देख रहे हो किस तरीके से आपको लोकसभा के अंदर में, विधानसभाओं के अंदर में रिजर्वेशन ऑफ सीट्स है। 243 डी के अंदर में आप देख रहे हो पंचायत की में किस तरीके से आपके लिए रिजर्वेशन है। आर्टिकल 15(4 में आप देख रहे हो इक्वालिटी की बात करता है 15 पर 15(4 में आप देख रहे हो स्पेशल प्रोविजंस की अलाउंस है। 16(4 में भी आपको ये चीज देखने को मिल रही होती है। तो शेड्यूल कास्ट के लिए, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए और जो हमारे ट्राइबल काउंटर पार्ट्स हैं उनके सेफगार्ड के लिए इन चीजों को रखा गया।
है ना। और अभी भी despite all these features more than seven decades we still see जो एनसीआरबी का डाटा है, crime against the the marginalise section, marginalise group देख रहे हो, डिसएडवांटेज पोजीशन जो है, इन सारी चीजों के आपको जिक्र, इसके ट्रेसेस देखने को मिल रहे हैं। आ, आप, हमने सिएटल में कास्ट बैन के बारे में भी पढ़ा था, वहां पे भी एक ऐसा इशू हुआ था, बड़ी बड़ी कंपनियों में वहां पे इस तरीके की चीज हो रही है, है ना। तो this is not only restricted, even the people outside India, वहां पे जो लोग कंपनी में हायर पोजीशन पे हैं उनके बीच में भी ये सिस्टम चल रहा है। तो ऐसी ही चीजों से, ऐसी ही चीजों को क्रिटिसाइज करने के लिए ये वक्तव्य, ये स्टेटमेंट जो है दिए जा रहे हैं, पर the degree of sensitivity that has been entirely ignored. We can not ever say कि हमें एक धर्म को, एक मजहब को, एक पूरे के पूरे रिलीजन को हमें डंप कर देना है या उसे हमें इरेडिकेट करना है, है ना। That is not a very wise idea to have. If you are having a mosquito और a fly being fallen in a jar of milk, तो आप क्या पूरे उस दूध को गिरा दोगे, पूरे मिल्क को आप कहीं जाकर के डंप कर दोगे? नहीं, आप उस फ्लाई को निकालोगे, है ना, आप उस मस्किटो को निकालोगे। ऑफ कोर्स किसी को ओसीडी है या कुछ इस तरीके की इश्यू है तो डेफिनेटली वो मिल्क को भी फेंकेगा, but a normal person won't do that, है ना। तो इसीलिए हम ये तो कह सकते हैं कि हमारे एफर्ट्स ऑन द फ्रंट कि हम किस तरीके से कास्ट के जो डिसेबिलिटीज हैं इसके थ्रू जो प्रॉब्लम हुई है, ईयर लॉन्ग ट्रेडिशनल इश्यूज हैं, उसको सॉर्ट करने के ऊपर हमारे एफर्ट रहने चाहिए। But it does not mean to have a very vocal extremist opinion towards eradication of certain religious groups, है ना। ऐसे स्टेटमेंट्स को हमें नहीं रखना चाहिए, खासकर जब हम इस पोजीशन पे हैं। वो सेंसिटिविटी हमें बनाए रखनी चाहिए। आशा करते हैं कि वो सेंसिटिविटी हमारे राजनेता भी बना करके रखेंगे। From with this we come to the end, और ये सारे मामले को आई थिंक आपने अच्छे से समझा होगा what is the entire debate, क्या पूरा मामला है उदयनिधि साहब का, ए राजा साहब का, all this debate around sanatan dharma and Hinduism आपको समझ में आ गया होगा। फॉर एनी क्वेरी, अगर आपको कुछ भी हमसे पूछना हो एडिशनली तो आप उत्कर्ष सिंह अंडरस्कोर हेयर पे पूछ सकते हो। लास्टली रिमाइंडिंग अगेन, जो नंबर वन ऑप्शनल है, जहां पे इन सारी चीजों को आप डिटेल में स्क्रिप्चर्स वाइज पढ़ते हो, है ना। ट्राइबल्स को भी पढ़ रहे हो, कास्ट सिस्टम को भी पढ़ रहे हो, मैरिज फैमिली रिलेशनशिप से लेकर के ह्यूमन बायोलॉजी को, जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, किस तरीके से स्पोर्ट इक्विपमेंट बनते हैं, सचिन कुछ इक्विपमेंट यूज करते हैं, धोनी कुछ करते हैं, वो डिजाइनिंग कैसे होती है, सर्जिकल स्ट्राइक हो रही है, एयर स्ट्राइक हो रही है, तो कॉकपिट्स को किस तरीके से डिजाइन किया जाता है, वो सारी चीजों को आप यहाँ पे एंथ्रोपोलॉजी के अंदर में पढ़ते हो। और ईजीएस्ट वे में, शॉर्टेस्ट ऑप्शनल है, स्टैटिक है, हर जो सब्जेक्ट ऑप्शनल टाइम लेता है उससे आधे समय में आप खत्म कर देते हो। करंट अफेयर्स बहुत एम्फोसाइज नहीं करना है आपको, तो आसानी से सिलेबस भी खत्म हो जाता है। तो इन सारे चीज़ों का फायदा है जिसलिए टॉपर्स इसको चुनते हैं।
है ना, समझदारी दिखाते हैं। और आप भी वो समझदारी दिखाना चाहें तो ट्वेंटियथ तक हमारे बैच स्टार्ट हो रहा है, ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर से, इंपॉर्टेंट डेट है। बहुत ही क्रिटिक एक स्ट्रेटेजिकली हमने इसको प्लेस किया, जैसे गवर्नमेंट कहती है ना स्ट्रेटेजिक अलायंस, हमने स्ट्रेटेजिकली इसको, इसको प्लेस किया है। भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री सत्रह सितंबर को उनका जन्म दिवस होता है, और वर्तमान के सॉरी भारत के अगले जो पिछले प्रधानमंत्री थे यानी कि डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब, पच्चीस सितंबर को उनका जन्मदिन होता है, उसके जस्ट बीच में हमने बैच को स्टार्ट को लॉन्च को वहां पे रखा हुआ है। ट्वेंटी से बैच लॉन्च है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। यूएस लाइव कोड को लगाना कभी भी मत भूलिएगा। फायदा क्या है, सबसे पहले तो बेस्ट प्राइजेस फिफ्टीन ट्रिपल नाइन पे, या जो भी प्राइस साल के किसी भी दिन आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हो तो आपको वहां पे मिल जाएगा। StudyIQ की वेबसाइट पे आप जाते हो, लेट मी शो यू, आपको यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से आपको कोर्स में एनरोल करना है। यहाँ पे हमने डाला StudyIQ, है ना, ये वेबसाइट आपके सामने खुल गई और आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिर्फ स्क्रॉल करके ऑप्शनल कोर्सेज में जाना है। अभी हमने लॉगिन नहीं किया हुआ है। ये आपके सामने ऑप्शनल की लिस्ट है और ये ऑप्शनल पे आपने क्लिक किया, एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शनल पे ट्वेंटी फोर डबल नाइन ये डिस्काउंटेड प्राइस है, थर्टी फाइव ट्रिपल नाइन प्राइस है। पर जब आप यूएस लाइव लगाओगे, बाय नाउ क्लिक करोगे आप, ठीक है, बाय नाउ पे अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप नंबर डालोगे, रजिस्टर करोगे और फाइनल जब आपको पेमेंट करनी है तो यूएस लाइव लगाते ही वो इस प्राइस पे या फिर जो भी उस समय बेस्ट प्राइस होगा, अगर हो सकता है क्रिसमस या कोई और फेस्टिवल, तो जो भी बेस्ट प्राइस होगा उस पर कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। Plus you will be getting personalise optional guidance. तो एक तीर से दो निशाने कीजिए, एंथ्रोपोलॉजी को ऑप्शनल चुनिए और इस तरीके के कई सारी डिटेल को, डिटेल टॉपिक्स को जानने के लिए, current affairs related to these topics को जानने के लिए हमारी StudyIQ के ऑप्शनल की एंथ्रोपोलॉजी सीरीज को यूट्यूब में जाकर के सर्च कीजिए, उसको सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे वीडियोस आपको एक्सेस मिलते रहेंगे। So this was all for today. See you in the next lecture in some more interesting and fun video. Signing off.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।